एक बार आपको समंदर का सफर करना पड़ा आप जहाज में सवार हुए आपके पास एक हजार अश्रफियां थी एक साहिब ने जहाज वालों को आपके बारे में बता दिया कि ये कौन है लहाजा जहाज वाले आपके खिदमत में लगे रहे इस काम के लिए उन्होंने अपने एक साथी मस्तकिल तौर पर आपके साथ कर दिया उसने खूब खिदमत की इमाम साहिब उसकी खिदमत से बहुत मतासिर हुए बातों बातों में एक हजार अश्रफियों का जिकर कर बैठी एक सुबह उनका साथी सो कर उठा तो चीखने चिलाने और सर पीटने लगा और कपड़े फारने की नौबत आ गई लोग बहुत हैरान हुए पूचा आखर हुआ क्या जब सब इसरार करने लगे तो बोला मेरे पास एक हजार अश्रफियों की थैली थी वो गुम हो गई है अब एक एकी तलाशी ली जाने लगी इमाम साहिब ने चुक्के से अश्रफियों की थैली समंदर में गिरा दी सब के साथ इमाम बुखारी की भी तलाशी ली गई जब किसी के पास से भी थैली नमिली तो सब ने उसे वुरा भला कहा सफर खत्ब हुआ लोग जहाज से उत्रे तनहाई में बात करने का मौका मिला तो वो शख्स उनके नजदीक आया और पूछा आपने तो बताया था कि आपके पास अश्रफियों की थैली है फिर आपने उस थैली का क्या किया इमाम बुखारी ने फरमाया मैंने थैली समंदर में गिरा दी वो ये सुनकर हैरान हुआ बोला आपके दिल ने इस गदर बड़ी रक्म को जाया करना किस तरह गवारा कर लिया आपने जवाब में फरमाया मैंने अपनी तमाम उम्र रसूल लाह सल्लाहु ले वसल्म की अहादीस की तलब में बसर कर दी दुनिया मेरे बारे में जानती है कि मैं कैसा शख्स हूँ ठैली अगर मेरे पास से बरामत हो जाती तो लोग क्या कहते जिस दौलत को मैंने तमाम उम्र हासिल किया उसको चंद अश्रफियों की खातर खो देता हूँ